हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः आज के इस न्यू वीडियो में, जो कि Chandigarh Special Education MCQ Series 4 है, चौथी वीडियो है, जिसमें हम 20 क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण होंगे और सभी क्वेश्चंस किसी न किसी कानून से, लेजिस्लेशन से रिलेटेड होंगे, जो डिसेबिलिटी रिलेटेड होंगे। ऐसा नहीं है कि केवल Chandigarh Special Education के एग्ज़ाम के लिए ही उपयोगी है, ये किसी भी, अ, आने वाले स्पेशल एजुकेशन एग्ज़ाम के लिए उपयोगी वीडियो है। आप ज़रूर देखिए, अंत तक बने रहिए वीडियो में। अब बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो शायद आप जानते होंगे, बट अधिकतर ऐसे होंगे जो आप नहीं जानते होंगे, आप सीख पाएंगे। तो चलिए जानते हैं आज के विभिन्न क्वेश्चंस को। आपके सामने ये रहे। क्वेश्चन नंबर 61 क्या कहता है कि भारतीय पागलपन अधिनियम 1912 में शरण शब्द का क्या अर्थ है। आप जानते हैं कि इंडियन लुनासी एक्ट 1912 में आया और उसमें एक शब्द का जिक्र है जिसको शरण कहते हैं, असाइलम कहते हैं, और उसका मीनिंग क्या है इसके बारे में है। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए सामाजिक समारोहों के लिए एक स्थान, ऑप्शन बी पागलों के लिए एक मानसिक अस्पताल, ऑप्शन सी एक सरकारी कार्यालय, ऑप्शन डी एक मनोरंजक सुविधा। क्वेश्चन नंबर 61 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, a mental hospital for lunatics. उस समय ऐसे ही शब्दों का प्रयोग किया जाता था। अब तो काफ़ी सुधार हो गया है चिंतन शक्ति में, शब्दों में, लेकिन उस समय ऐसे ही शब्दों का प्रयोग किया जाता था। क्वेश्चन नंबर 62 जो आपके सामने है, I L अधिनियम, I L means Indian lunacy, Indian lunacy act या अधिनियम में संदर्भित जिला न्यायालय का अर्थ डॉट डॉट शहरों की स्थानीय सीमा के बाहर किसी भी क्षेत्र में मूल क्षेत्राधिकार का प्रमुख सिविल न्यायालय है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। पहला ग्रामीण यानी कि रूरल, ऑप्शन बी मेट्रोपॉलिटन, या फिर ऑप्शन सी उपनगरीय, या फिर ऑप्शन डी शहरी। क्वेश्चन नंबर 62 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ये आप तभी एग्जैक्टली दे पाएंगे जब आप, अ, इसको पूरे तरीके से पढ़ेंगे। ये, अ, ऑफिशियली भी अवेलेबल हैं, पीडीएफ के रूप में भी अवेलेबल हैं, आप इन्हें, अ, वैसे भी पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। क्वेश्चंस तो बन ही रहे हैं, सारे क्वेश्चंस आपको मैं कोशिश करूंगा जितना हो सके प्रोवाइड कर सकूं। क्वेश्चन नंबर 63 जो आपके सामने है कि मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम कब पारित किया गया।
जो मेंटल हेल्थ केयर एक्ट है वो कब पास हुआ? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए 2019 में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन सी 2017, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौरानवे। क्वेश्चन नंबर 63 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, 2017। Question number 64 जो आपके सामने है, कहता है भारतीय पागलपन अधिनियम 1912 के तहत प्रत्येक शरण के लिए आगंतुकों की नियुक्ति के लिए कौन जिम्मेदार है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। पहला केंद्र सरकार, ऑप्शन बी स्थानीय प्राधिकारी, या फिर ऑप्शन सी राज्य सरकार, या फिर ऑप्शन डी नगर निगम। क्वेश्चन नंबर 64 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, state government. ये सारी बातें उस अधिनियम में लिखी हुई हैं, कोशिश करेंगे कि डिटेल से भी वीडियो उसका बना दें। क्वेश्चन नंबर 65 जो आपके सामने है कि इंडियन लुनासी अधिनियम के तहत किस अधिकारी को उसके अधिकार क्षेत्र की सीमा के भीतर सभी आश्रयों के लिए पदेन आगंतुक के रूप में नामित किया गया है, लेकिन ऐसा कोई व्यक्ति है जो इससे संबंधित है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए मुख्य चिकित्सा अधिकारी, ऑप्शन बी पुलिस अधीक्षक, या फिर ऑप्शन सी कारागार महानिरीक्षक, या फिर ऑप्शन डी मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन नंबर 65 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, कारागार महानिरीक्षक, inspector general of prisons. Question number 66 जो आपके सामने है कि मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी का मुख्य उद्देश्य क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मानसिक स्वास्थ्य पेशेवरों को विनियमित करना, ऑप्शन बी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों को वित्तीय सहायता प्रदान करना, ऑप्शन सी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों के उपचार और देखभाल से संबंधित कानून को समेकित और संशोधित करना, या फिर ऑप्शन डी समुदाय में मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता को बढ़ावा देना। क्वेश्चन नंबर 66 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. Question number 67 जो आपके सामने है कि मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम कब बना? ऑप्शन ए 1975, 1975, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतासी, 1987, ऑप्शन सी उन्नीस सौ नब्बे, 1990, ऑप्शन डी 2000 यानी कि 2000। क्वेश्चन नंबर 67 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, 1987।
क्वेश्चन नंबर 68 जो आपके सामने है, कहता है कि मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सतासी का उद्देश्य किसके लिए बेहतर प्रावधान करना है या किसके लिए बेहतर प्रावधान, प्रावधान करता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों की शिक्षा, ऑप्शन बी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों के लिए रोजगार के अवसर, ऑप्शन सी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों का उपचार और देखभाल और उनकी संपत्ति और मामले से संबंधित, या फिर ऑप्शन डी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों के लिए सामाजिक कार्यक्रम। क्वेश्चन नंबर 68 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों का उपचार और देखभाल और उनकी संपत्ति और इससे संबंधित जो मामले हैं ये रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 69 जो आपके सामने है, कहता है मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी मुख्यतः किस पर केंद्रित है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए शारीरिक रूप से अक्षम व्यक्ति, ऑप्शन बी मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति, ऑप्शन सी बुजुर्ग व्यक्ति, या ऑप्शन डी मादक द्रव्यों का सेवन करने वाले। क्वेश्चन नंबर 69 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, जो मेंटली इल पर्सन होते हैं उनसे रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 70, सत्तरवां प्रश्न जो आपके सामने है कि उपचार और देखभाल के अलावा मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी द्वारा कवर किए गए प्रमुख पहलुओं में से एक क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मनोरंजन, ऑप्शन बी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों की संपत्ति और मामले, ऑप्शन सी कृषि पद्धतियां, या फिर ऑप्शन डी मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों के राजनीतिक अधिकार। क्वेश्चन नंबर 70 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. यह मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों की संपत्ति और मामले से मुख्य पहलू पर ध्यान देता है। क्वेश्चन नंबर 71 क्या कहता है, यूएनसीआरपीडी अधिनियम 2006 के अनुच्छेद, अनुच्छेद 6 का प्राथमिक फोकस क्या है। मेन किस पर फोकस करता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केवल महिलाओं के अधिकारों की मान्यता, ऑप्शन बी विकलांग महिलाओं और लड़कियों के प्रति अनेक भेदभाव की मान्यता, ऑप्शन सी पुरुषों और महिलाओं का समान रूप से सशक्तिकरण, ऑप्शन डी पुरुषों और महिलाओं के लिए व्यायाम और अधिकारों के आनंद की गारंटी। क्वेश्चन नंबर 71 का जो हमारा सही जवाब है, जो इसका सही जवाब है option B is the correct answer 71 का। ये recognition of multiple discrimination against women and girls with disabilities, ये डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट है, ऐसा नहीं है कि डिस्क्रिमिनेशन, uh, करता है। क्वेश्चन नंबर 72 क्या कहता है, 72 यूएनसीआरपीडी अधिनियम 2006 के अनुच्छेद 6 के अनुसार राज्यों की पार्टियों का क्या दायित्व है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केवल महिलाओं के अधिकार सुनिश्चित करना, ऑप्शन बी महिलाओं के पूर्ण विकास, उन्नति एवं सशक्तिकरण हेतु उपाय करना, ऑप्शन सी विशेष रूप से पुरुषों के अधिकारों पर ध्यान केंद्रित करना, या फिर ऑप्शन डी विकलांग महिलाओं के प्रति भेदभाव को नज़रअंदाज करना। क्वेश्चन नंबर 72 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, महिलाओं के पूर्ण विकास, उन्नति एवं सशक्तिकरण हेतु उपाय करना। क्वेश्चन नंबर 73 जो आपके सामने है कि यूएनसीआरपीडी अधिनियम 2006 का अनुच्छेद 11 है, सशस्त्र संघर्ष, मानवीय आपात स्थिति और प्राकृतिक आपदाओं सहित जोखिम की स्थितियों में विकलांग व्यक्तियों या दिव्यांग व्यक्तियों के डॉट डॉट को सुनिश्चित करने पर केंद्रित है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सुरक्षा, सेफ्टी, ऑप्शन बी अधिकार, राइट्स, ऑप्शन सी समानता, इक्वालिटी, या फिर ऑप्शन डी स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस। क्वेश्चन नंबर 73 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, safety. Question number 74 जो कहता है यूएनसीआरपीडी अधिनियम 2006 के अनुसार राज्यों की पार्टियां जोखिम की स्थितियों में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए डॉट डॉट के तहत अपने दायित्वों के अनुसार उपाय करने के लिए बाध्य हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए राष्ट्रीय कानून, ऑप्शन बी पर्यावरण कानून, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय कानून जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून शामिल हैं, या फिर ऑप्शन डी संवैधानिक कानून। क्वेश्चन नंबर 74 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, अंतर्राष्ट्रीय कानून जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर 75 जो आपके सामने है कहता है यूएनसीआरपीडी अधिनियम 2006 के अनुच्छेद 11 में विशेष रूप से डॉट डॉट की स्थितियों में सुरक्षा का उल्लेख है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए पर्यावरणीय जोखिम, ऑप्शन बी मानवीय, ऑप्शन सी वित्तीय, ऑप्शन डी सशस्त्र संघर्ष और मानवीय आपात स्थितियां। क्वेश्चन नंबर 75 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, सशस्त्र संघर्ष और मानवीय आपात स्थितियां। क्वेश्चन नंबर 76 जो आपके सामने है कहता है कि आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के अध्याय 9 के प्रयोजनों के लिए सक्षम प्राधिकारी की नियुक्ति कौन करता है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केंद्र सरकार, ऑप्शन बी स्थानीय नगर निकाय, ऑप्शन सी राज्य सरकार, ऑप्शन डी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। क्वेश्चन नंबर 76 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, state government यानी कि राज्य सरकार।
क्वेश्चन नंबर 77 जो आपके सामने है कि किन परिस्थितियों में मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों की देखभाल के लिए किसी संस्थान को आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के तहत पंजीकरण से छूट दी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, कंपनी अधिनियम के तहत वैध लाइसेंस धारण करना। ऑप्शन बी, मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के तहत वैध लाइसेंस धारण करना। ऑप्शन सी, किसी गैर सरकारी संगठन से मान्यता प्राप्त होना। या फिर ऑप्शन डी, भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा निर्धारित मानकों को पूरा करना। क्वेश्चन नंबर 77 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के तहत वैध लाइसेंस धारण करना, ये इससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 78 जो आपके सामने है कि आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 के संदर्भ अंतर्गत वह समय सीमा क्या है जिसके भीतर सक्षम प्राधिकारी को धारा इक्यावन एक के तहत आवेदन प्राप्त होने पर पंजीकरण प्रमाण पत्र देना होगा? उसकी समय सीमा क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सिक्सटी डेज यानी कि साठ दिन, ऑप्शन बी नाइन्टी डेज यानी कि नब्बे दिन, ऑप्शन सी एक सौ बीस डेज वन ट्वेंटी डेज यानी कि एक सौ बीस दिन, या फिर ऑप्शन डी एक सौ अस्सी डेज यानी कि एक सौ अस्सी दिन। क्वेश्चन नंबर 78 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, 90 days या नब्बे दिन। क्वेश्चन नंबर 79 की आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 के अंतर्गत पंजीकरण प्रमाण पत्र देने से इनकार करने की स्थिति में आदेश देने से पहले आवेदक को क्या अवसर दिया जाना चाहिए? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए तीस दिन का नोटिस, ऑप्शन बी एक लिखित स्पष्टीकरण, ऑप्शन सी सुनवाई का उचित अवसर, या फिर ऑप्शन डी अनुपालन के लिए छूट अवधि। क्वेश्चन नंबर 79 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, सुनवाई का उचित अवसर। क्वेश्चन नंबर 80 जो आपके सामने है कि धारा इक्यावन फोर बी के तहत पंजीकरण प्रमाण पत्र का नवीनीकरण कितनी बार किया जा सकता है? ऑप्शन ए नवीनीकरण की कोई आवश्यकता नहीं है, ऑप्शन बी समय समय पर समान अवधि के लिए नवीनीकृत किया जा सकता है, ऑप्शन सी जीवन में एक बार, ऑप्शन डी नॉन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर जो 80 है, 80 है, उसका सही जवाब है option B is the correct answer. समय समय पर समान अवधि के लिए नवीनीकृत किया जा सकता है। ये कुछ क्वेश्चंस जो इस सीरीज से रिलेटेड थे। आई होप आप बहुत कुछ जानते होंगे, या हो सकता है ना भी जानते होंगे। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। मुझे लगता है कि शायद आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो फिर आगे बनाऊं, और अगर ऐसे ही लगता है कि ठीक ठाक नहीं है तो रोक देता हूँ, कोई ऐसी दिक्कत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, व्यूज़ भी जितने भी आ जाते हैं बट लाइक नहीं करते हैं आप लोग। इससे पता चलता है कि फिर वीडियो आपको पसंद नहीं है, शायद देखना नहीं पड़, ज़बरदस्ती आपको देखना पड़ता है क्योंकि एग्ज़ाम आ रहे हैं। तो ऐसी कोई ज़रूरी भी नहीं है, आप कोशिश करें कि कमेंट करके भी बता सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।